बिहार में छठ पूजा के आखिरी दिन लखीसराय में उस वक्त गोली चली थी जब झा परिवार उगते हुए सूर्य को अर्घ देकर घाट से लौट रहा था। अचानक उनके ही पड़ोस में रहने वाला एक शख्स जिसका नाम Ashish Choudhary है आता है और एक साथ चल रहे झा परिवार के 6 लोगों पर धाएं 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 करके गोलियां दाग देता है। इतना ही नहीं, परिवार के साथ चल रही लड़की के प्राइवेट पार्ट में गोली मारता है। दहला देने वाले लखीसराय गोलीकांड के बाद अब तक 3 लोगों की मौत हो चुकी है। 3 लोग अभी भी शदीद तौर पर जख्मी हैं, लेकिन मुलजिम Ashish Choudhary उर्फ छोटू अभी तक फरार है। शुरुआत में पुलिस ने इसे एक तरफा प्यार का मामला और घर वालों के विरोध पर बौखलाए आशिक का इंतकाम माना, लेकिन अब जैसे जैसे तफ्तीश आगे बढ़ी है तो पुलिस के हाथ मुलजिम की एक डायरी लगी है जिसमें लिखी बातों से पूरी कहानी पलट चुकी है।
नोटबुक में करीब 15 पृष्ठों में Ashish Choudhary ने काफी डिटेल से अपने और दुर्गा झा के बीच हुए पूरे संबंध का चर्चा किया है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। लाइव हिंदुस्तान पर आप देख रहे हैं क्राइम कथा। 20 नवंबर 2023 की वो सुबह जिसमें एक परिवार पर हुए हमले से लखीसराय शहर दहल उठा था। जो मामला पहले एक तरफा प्यार का बताया जा रहा था वो कुछ और ही निकला। जिस Ashish Choudhary ने पूरे झा परिवार को गोली मारी और 3 लोगों की जान ले ली, दरअसल वो झा परिवार का दामाद निकला। जी हां, दामाद ने ही ससुराल वालों के साथ खेला कर दिया। मरने वालों में एक लड़की दुर्गा और उसके 2 भाई शामिल हैं, जबकि 3 लोग अब भी जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे हैं। मामले में गठित एसआईटी की टीम ने एक लाइनर राजन पासवान और मुख्य आरोपी Ashish Choudhary के सहयोगी उमेश साव को गिरफ्तार कर लिया है। डीआईजी ने बताया कि जब पुलिस ने इस वारदात की जांच को आगे बढ़ाया तो आरोपी Ashish Choudhary के घर से एक डायरी मिली है। डायरी में लिखी बातों ने केस की असली वजह उजागर कर दी है। इस खूनी वारदात के आरोपी आशीष ने 15 पेज का अतीत इस नाम से एक नोट लिखा है। 15 पेज का अतीत। इसमें उसने अपना पूरा परिचय और पता दर्शाते हुए प्रेमिका दुर्गा के साथ रिलेशनशिप से लेकर बढ़े तनाजे और अलगाव का जिक्र किया है।
उसने नोट में दुर्गा झा से प्रेम प्रसंग स्टार्ट होने की बात लिखी और दुर्गा के प्रेशर पर उसे पटना ले जाने और पटना में ही एक गर्ल्स हॉस्टल में रखने और उसका पूरा खर्चा उठाने का जिक्र किया। दोनों ने पटना में शादी कर ली थी। जी हां, पुलिस जांच में ये बात साफ निकल कर आई है। शादी के बाद वो पटना में ही रहते थे। डायरी में मुलजिम ने बताया कि जो लड़का खुद माँ बाप के पैसों पर पलता था वो आज उस लड़की के लिए मजदूरी कर रहा है, लेकिन फिर भी वो दुर्गा से बहुत प्यार करता था, इसलिए ये मेहनत उसे कभी बुरी नहीं लगी। इसके बाद दोनों ने साथ रहने का फैसला किया। तब पटना के नाला रोड में एक किराए का मकान लिया और साथ रहने लगे। 2018 की छठ पूजा पर दोनों घर भी आए थे, लेकिन दोनों अपने अपने घर में रहते थे और बातचीत नहीं होती थी। और फिर कुछ दिन बाद ही वापस फिर से पटना चले गए थे। आशीष ने अपनी डायरी में लिखा है कि उसने दुर्गा की पटना के हथुआ मार्केट में एक ज्वेलरी शॉप में नौकरी लगवा दी थी, जिसके बाद से ही चीजें बिगड़ना शुरू हुई। आशीष को पता चला कि उसकी पत्नी का किसी और लड़के के साथ अफेयर है। डायरी में आशीष ने 3 जनवरी 2021 रात 10 बजे का जिक्र करते हुए लिखा है कि उस रात जो घटना घटी उससे वो टूट गया। उस दिन के बाद से वो घुट घुट कर जीने लगा था। उसे पता चला कि भागलपुर का एक लड़का जिसका नाम सुमित है, उसके साथ भी दुर्गा का अफेयर है। एक दिन रात को आशीष ने वीडियो कॉल पर देखा कि उसकी बीवी एक लड़के के साथ बेड पर थी और जब मैंने पूछताछ की तो लड़के ने अपना नाम सुमित बताया, जो भागलपुर का रहने वाला था। राज खुलते ही उसकी बीवी दुर्गा नादानी में गलती होने का हवाला देकर रोने लगी, तो आशीष ने तब भी उसे माफ कर दिया। फिर वो 14 मार्च 2021 को अपने घर लखीसराय लौटे तो दुर्गा का असली रूप बाहर आने लगा। आशीष अपनी डायरी में लिखता है कि अब दुर्गा को उसकी जरूरत नहीं थी और उसने सिर्फ अपनी जरूरत पूरा करने के लिए उसका इस्तेमाल किया। फिर दुर्गा और उसके परिवार वालों ने 16 मार्च 2021 की रात आशीष के घर पर आकर बहुत गाली गलौज की। उस दिन आशीष ने उन लोगों को सबक सिखाने की कसम खा ली थी। ये बात उसने डायरी में लिखी है।
पूरे घटनाक्रम के पीछे का जो बैकग्राउंड है वो ये है कि इन दोनों के बीच, आशीष चौधरी और दुर्गा झा के बीच काफ़ी पहले से प्रेम संबंध था और इन लोगों ने शादी भी कर ली थी। कहीं न कहीं उनके परिवार की दोनों की रजामंदी भी थी। जो फोटोग्राफ्स आप देख रहे हैं इसमें लड़के के परिवार वाले भी हैं और लड़की के परिवार वाले भी हैं, लेकिन किसी कारण से फिर अनबन हुआ इन दोनों में, जिसके फलस्वरूप ये घटना घटी है। और उनके घर से, घटनास्थल के पास से एक नोटबुक प्राप्त हुआ है। नोटबुक में करीब 15 पृष्ठों में आशीष चौधरी ने काफ़ी डिटेल से अपने और दुर्गा झा के बीच हुए पूरे संबंध का चर्चा किया है।
आगे लिखा है कि अगर वो खुद मरता तो लोग कहते कि लड़की के चक्कर में मर गया, लेकिन उसे ये साबित करना था कि लड़की ने जैसा लड़के के साथ किया वैसा अंजाम उसने भी कर दिया। वो कायर नहीं है जो खुद को कुछ कर लेता। तो 19 नवंबर तक का डायरी में जिक्र है। 20 नवंबर को आशीष चौधरी ने इस पूरी घटना को अंजाम दे दिया। इस वारदात में चंदन झा, राजनंदन झा की मौत हो गई और कथित रूप से आशीष की पत्नी दुर्गा झा, जिसके प्राइवेट पार्ट में उसने गोली मारी थी, वो भी इलाज के दौरान नहीं बच पाई। आशीष फरार है। इंतकाम की आग ने दो परिवारों पर कहर बरपा दिया है।